आज के पाठ का विषय है देहांतर नाटक की चरित्र सृष्टि। इस पाठ के अध्ययन के बाद आप देहांतर नाटक की मनोवैज्ञानिकता की पड़ताल कर सकेंगे। नंदकिशोर आचार्य के नाटक के चरित्रों से परिचित हो सकेंगे। भाषा और चरित्र के संबंध को समझ सकेंगे और चरित्रों के माध्यम से नाटक की संवेदना का परिचय प्राप्त कर सकेंगे। नंदकिशोर आचार्य कृत देहांतर नाटक स्त्री पुरुष संबंधों की मनोवैज्ञानिक पड़ताल करता है। चरित्र नाट्य रचना के केंद्र में है। नाटककार का आग्रह एक ऐसी भाषा पर होता है जो पात्रों के माध्यम से जीवन के विविध बिंबों को पिरो सके। नाट्य भाषा पर विचार करते हुए गोविंद चातक लिखते हैं, नाटक में पात्र एक संहिता से दूसरी संहिता में गमन करता है जो सहभागी पात्र, देशकाल, वातावरण, क्रिया, संदर्भ और नाट्य स्थिति पर निर्भर करता है। भारतीय काव्यशास्त्र में इसी को आश्रय, आलंबन, उद्दीपन, भाव, विभाव आदि का नाम दिया गया है। एक पात्र की भाषिक अनुक्रिया दूसरे के लिए उद्दीपक का कार्य करती है और एक का उद्दीपन दूसरे में भाषिक कार्य को उत्पन्न करता है। वास्तव में चरित्रों के माध्यम से ही नाटककार की मनोभूमि का साक्षात्कार प्रेक्षक कर पाता है। इस दृष्टि से नाटक में चरित्र दोहरी तेहरी भूमिका का निर्वाह करते हैं। मात्र संवाद प्रेषित न करके संपूर्ण कथ्य को वहन एवं प्रेषित करने की ज़िम्मेदारी चरित्रों पर ही होती है। स्तानिस्लावस्की नाटककार के मंतव्य को समझने की और चरित्र की सूक्ष्म से सूक्ष्म विशेषता को आत्मसात करके प्रस्तुत करने के अभिनेता के प्रयास को महत्वपूर्ण मानते हैं। चरम उद्देश्य का आधार वह मूल एवं आधारभूत विचार है, जिसने नाटक लेखन को प्रेरणा दी थी। रंगमंच पर नाटक के विभिन्न चरित्रों के जीवन से छोटे छोटे उद्देश्यों को लेकर बनने वाली कार्य की अविच्छिन्न रेखा उसी चरम उद्देश्य की ओर ले जाती है। इसलिए ये ज़रूरी है कि अभिनेता अपनी भूमिका, रेखाचित्र या नाटक के लिए जहाँ तक संभव हो गहरी, सुदृढ़ और सुसंगठित कार्यरेखा को समझे। चरित्र सृष्टि की सही समझ अभिनेता को भी दिशा देती है और प्रेक्षक को भी नाटक की अंतर्निहित दृष्टि समझने में सहायता करती है।
समय के साथ साथ जैसे जैसे नाट्य रचना के विषय में परिवर्तन हुआ, उसी प्रकार चरित्र सृष्टि की योजना भी की गई। देहांतर नाटक मिथक पर आधारित है, जिसकी कथा महाभारत के आदि पर्व से ली गई है। नाटक में देवयानी, ययाति, शर्मिष्ठा, पुरु एवं बिंदुमती के माध्यम से एक सनातन प्रश्न पर विचार किया गया है कि शारीरिक सुख की परिधि में अपने आप को सीमित करने से विनाश अवश्यंभावी है। इसके साथ ही भौतिकता के संबंध में नाटक अतीत के माध्यम से वर्तमान पर भी प्रकाश डालता है तथा हमारी आधुनिक जीवन शैली और विचार परंपरा को प्रश्न चिन्हित करता हुआ उस पर पुनर्विचार के लिए प्रेरित भी करता है। देहांतर के मुख्य चरित्र हैं ययाति, शर्मिष्ठा, पुरु, बिंदुमती और देवयानी। देहांतर की नाट्य सृष्टि में ययाति मुख्य पात्र है। ययाति जीवन को उपभोग की रंगस्थली समझकर जीवन व्यतीत करता है तथा यह उपभोग उसकी दृष्टि में अबाध है। इसलिए वहाँ नैतिकता और अनैतिकता में कोई अंतर नहीं है। भरतवंश की परंपरा में राजा ययाति का विशिष्ट स्थान है, जिनके दो विवाह प्रसिद्ध हैं। पहला असुर गुरु शुक्राचार्य की पुत्री देवयानी के साथ तथा दूसरा असुर राजा वृषपर्वा की पुत्री शर्मिष्ठा के साथ। इसी ययाति की संतान पुरु से पुरुवंश चला तथा एक अन्य संतान यदु से यदुवंश चला, जिसमें श्री कृष्ण का जन्म हुआ। ययाति का विवाह असुर गुरु शुक्राचार्य की पुत्री देवयानी से होता है। यह विवाह की घटना भी अपने आप में अत्यंत रोचक है। एक बार जब असुर गुरु पुत्री देवयानी तथा असुर राजा वृषपर्वा की पुत्री शर्मिष्ठा में झगड़ा हुआ तो क्रोधित शर्मिष्ठा ने उसे कुएँ में धकेल दिया। कुएँ में पानी कम होने की वजह से वो बच तो गई, लेकिन उसमें से निकल नहीं सकती थी। तभी वहाँ राजा ययाति का आगमन हुआ। उनकी सहायता से वह बाहर आ पाई। राजा ययाति देवयानी की सुंदरता पर मोहित तो हो गए, लेकिन उससे प्रणय निवेदन नहीं कर सके। अतः ययाति के मन के भाव को जानकर देवयानी ने खुद ही प्रणय निवेदन किया, जिसे उन्होंने स्वीकार कर लिया। इस प्रकार राजा ययाति देवयानी के साथ सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करने लगे। लेकिन ययाति के चरित्र का एक दूसरा पहलू भी है, जहाँ वह शारीरिक सुख में विश्वास करता है और इसी वजह से स्वार्थी भी है। जब ययाति एवं शर्मिष्ठा के संबंध के बारे में देवयानी को पता चलता है तो वह अपने पिता शुक्राचार्य से इस संबंध के बारे में बताती है।
तथा शुक्राचार्य उसे अविलंब श्राप देकर वृद्ध बना देते हैं। ये एक ऐसी स्थिति है जिसके बारे में राजा ययाति ने कभी कल्पना भी न की होगी, क्योंकि जीवन का उपभोग उनके लिए महत्वपूर्ण है। अतः उन्होंने शुक्राचार्य से याचना की और फिर शुक्राचार्य ने वरदान दिया कि यदि कोई युवा व्यक्ति स्वेच्छया तुम्हारा बुढ़ापा लेना चाहे और अपना यौवन देना चाहे, तब तुम इस यौवन का उपभोग कर सकते हो। अब राज्य में एक भी व्यक्ति अपना यौवन देने के लिए तैयार नहीं था। तब अंत में उनका बेटा पुरु ही उन्हें अपना यौवन देता है। राजा ययाति पुनः उस यौवन को लेकर जीवन का उपभोग करना चाहता है। यहाँ राजा का स्वार्थ केंद्रित व्यक्तित्व बिल्कुल स्पष्ट रूप से सामने आ जाता है। यौवन का अर्थ मात्र क्या शारीरिक सुख है, न कि समाज या राष्ट्र का कल्याण। इसी स्थान पर आकर ययाति के चरित्र में संघर्ष की सृष्टि होती है, जिसे तीन स्तरों पर देखा जा सकता है। पहला, राजा ययाति का आत्मकेंद्रित संघर्ष। दूसरा, राजा ययाति और शर्मिष्ठा का संघर्ष। और तीसरा, राजा ययाति और पुरु का संघर्ष। राजा ययाति पुरु से प्राप्त यौवन का उपभोग करना चाहता है, लेकिन अब उसे शर्मिष्ठा का कोई प्रत्युत्तर नहीं मिलता है। संवाद देखिए। ययाति कहते हैं, यह तुम्हें क्या होता जा रहा है शर्मिष्ठा? कुछ भी तो नहीं आर्य। नहीं, कुछ तो है। तुम कुछ छुपा रही हो हमसे। आपसे छुपाने को हो ही क्या सकता है मेरे पास? तुम जैसे वही शर्मिष्ठा नहीं हो, बल्कि कभी-कभी तो अपरिचित से लगने लग जाती हो। क्यों? ऐसा क्यों है? शर्मिष्ठा, आपका सुख ही तो मेरा सुख है। ययाति, तब मेरे प्रति उदासीनता क्यों? राजा ययाति का स्वार्थ केंद्रित व्यक्तित्व यहाँ आत्मसंघर्ष तो कर रहा है, लेकिन इस स्वार्थ में शर्मिष्ठा की भावना का कोई स्थान या सम्मान नहीं है। शर्मिष्ठा अपने पुत्र के उधार के यौवन और राजा ययाति के यौवन के साथ सामंजस्य नहीं बैठा पाती है, अतः अब उसके पास भी कोई उत्तर नहीं है। इसी उत्तर के अभाव में शर्मिष्ठा उसे दूसरे विवाह का प्रस्ताव भी देती है और इसी बीच बिंदुमती का आगमन होता है। अब आप देखिए कि बिंदुमती पुरु से प्रभावित होकर उससे शादी के लिए आती है, लेकिन तब तक तो पुरु का देहांतर हो चुका है।
अतः वो राजा ययाति को ही स्वीकार कर लेती है। लेकिन बिंदुमती के इस तथ्य का आभास राजा ययाति को तब होता है जब वो उसे छोड़कर वापस जाने लगती है। लेकिन राजा ययाति का संघर्ष देवयानी, शर्मिष्ठा और बिंदुमती तक लगातार चलता रहता है। राजा ययाति देवयानी और कच के संबंध को जानकर स्वयं को छला हुआ महसूस करता है। शर्मिष्ठा उसे एक क्षण के बाद स्वीकार नहीं करती और बिंदुमती भी पुरुष समझकर ही ययाति को स्वीकार करती है। इन तीनों ही परिस्थितियों से गुजरते हुए वह लगातार संघर्ष करता है। उसे लगता है कि वह आत्ममुग्धता का शिकार था, जिसने केवल अपने बारे में सोचा और अन्य किसी को कोई भी महत्ता प्रदान नहीं की। इन सारी परिस्थितियों से वो संघर्ष करता है और उसे लगने लगता है कि अंत तक वह अपनी आत्मा को स्वार्थ के कारण पहचान नहीं पाया। ययाति ने हमेशा दूसरों से शिकायत तो की, लेकिन कभी भी वह किसी को बंधन मुक्त प्यार नहीं दे सका। सबको उसने शारीरिक आकर्षण के अंतर्गत ही देखा और उस भावना से उठकर किसी के साथ संबंध नहीं बना पाया। उसका एक संवाद देखिए। लेकिन मैं ययाति हूँ, इसी नाम से जानते हैं मुझे सब। राजा ययाति को अपने पुरुषार्थ से प्रेम है और उसी के बल पर वह सबको विजित भी करना चाहता है। लेकिन जहाँ पर भी ऐसे संबंध बनते हैं वो कभी भी स्थायी संबंध हो ही नहीं सकते। वो फिर से कहता है, ये क्या कर बैठा मैं? पुरु पर आसक्ति थी वह, और मेरे साथ मैं पुरु शर्मिष्ठा, कितना सहा है तुमने, मैंने क्यों नहीं समझा ये सब? लेकिन मैं तो प्रेम चाहता था, निश्चल प्रेम, वह मेरे भाग्य में नहीं है। कहीं कच, कहीं देवयानी, और अब अपना ही अंश पुरु, कहीं मुक्ति नहीं। सब कुछ ले लो मुझसे, सब कुछ छोड़ दूँगा मैं यह चक्रवर्तित्व। बस एक पल निश्चल मुक्त प्रेम, एक पल। राजा ययाति मुक्त प्रेम पाने की बात तो करते हैं, लेकिन देते नहीं, और यही संकुचित दृष्टि उन्हें आत्मकेंद्रित भी बनाती है।
राजा ययाति और शर्मिष्ठा का संघर्ष वस्तुतः राजा और राजा की पत्नी का संघर्ष है। यह संघर्ष दोनों का नितांत अकेला है क्योंकि राजा यहाँ पति नहीं है। इसलिए शर्मिष्ठा किन किन मनोभावों से गुजर रही है, उसके संबंध में राजा ययाति बिल्कुल नहीं सोचते। वह केवल पुरुष है जो शारीरिक साहचर्य के लिए शर्मिष्ठा का आश्रय ग्रहण करना चाहता है। और अगर शर्मिष्ठा नहीं तो उसकी जगह कोई अन्य भी उस स्थिति में उनके लिए स्वीकार्य होगा। यहाँ राजा ययाति और शर्मिष्ठा का संघर्ष सत्ता और पत्नी का संघर्ष है। सत्ता कितनी मादक और सारहीन है, इसे राजा ययाति के व्यक्तित्व में देखा जा सकता है, जिसके बल पर केवल राज्य को हड़पने की बात ही नहीं करते, बल्कि अपनी वृद्ध काया के लिए नव यौवन की भी आकांक्षा रखते हैं। और इसी नवयौवन की आकांक्षा की पूर्ति के लिए वे अपना राज वैभव भी न्योछावर करने में जरा भी संकोच नहीं करते। इस प्रकार के व्यक्तित्व का स्वामी राजा ययाति है, जिसने कभी पति के रूप में शर्मिष्ठा को समझने की कोशिश नहीं की। वो अपनी स्वार्थ केंद्रित दृष्टि से परिचालित होकर पूर्व का यौवन जीवन उपभोग करने के लिए ग्रहण करते हैं। लेकिन वे ये नहीं सोचते कि पुत्र के यौवन के साथ शर्मिष्ठा का सामंजस्य कैसे होगा। यही वो संबंध का बिंदु है जहाँ राजा ययाति और शर्मिष्ठा का संघर्ष देखने को मिलता है और शर्मिष्ठा धीरे धीरे उनसे दूर होती हुई दिखाई पड़ती है। शर्मिष्ठा का एक संवाद है, चक्रवर्ती भूल रहे हैं कि वे स्वयं वही नहीं रहे हैं। ययाति, मैं नहीं। शर्मिष्ठा, मैं सत्य कहती हूँ। ययाति, किंतु उसकी झिझक तुम में क्यों? तुम्हारे प्रेम में वह उदात्तता क्यों नहीं जो मुझे आलोड़ित कर देती थी? अब तो देवयानी की छाया से भी मुक्त है हमारा प्यार। यदि ऐसा हो पाता। हाँ, यह सच है कि देवयानी की छाया वहाँ अब नहीं है, लेकिन ऐसी छाया की उपस्थिति उस भवन में है जो किसी भी प्रकार से खत्म हो ही नहीं सकती, क्योंकि अब महाराज ययाति के अंग अंग में पूर्व का यौवन समाहित है, जिसे शर्मिष्ठा चाह कर भी स्पर्श नहीं कर सकती। ये एक ऐसी स्थिति है जहाँ चरित्र के माध्यम से संघर्ष और नाट्य द्वंद्व की सृष्टि होती है। ये एक पुरुष स्त्री का द्वंद्व है, राजा और उसकी पत्नी का द्वंद्व है, जिसमें व्यक्ति केंद्रित आकांक्षा का प्राधान्य है और संबंधों की समरसता नगण्य है। इसी संबंध की समरसता की अनुपस्थिति में राजा ययाति और शर्मिष्ठा का संघर्ष रूपायित होता है।
राजा ययाति और पुरु के संघर्ष में हम पाते हैं कि पुनः राजा एवं पुत्र के बीच कुछ ऐसी स्थितियाँ हैं जो शायद अनिर्वचनीय है। पुत्र अपने पिता का दुख नहीं देख पाता और उनकी खुशी के लिए अपना यौवन न्यौछावर कर देता है। लेकिन राजा ययाति की यह मनस्थिति सोचने पर विवश करती है कि एक पिता भला अपने पुत्र को अपना बुढ़ापा कैसे दे सकता है। पिता अपने पुत्र से मिले नवयौवन से शारीरिक सुख की आकांक्षा रखता है। इसीलिए शर्मिष्ठा अपने पुत्र के समक्ष यह प्रश्न रखती है कि आखिर तुमने ही अपने यौवन का उपहार महाराज को क्यों दिया? तब पुरु कहता है, कोई तैयार नहीं था माँ। प्रजाजन, अनुचर, मंत्री, यहाँ तक कि सब भाई, यदु, अनु, मैं ही तो बचा था। पिताजी की वेदना मुझसे देखी नहीं गई। शर्मिष्ठा, ओह पुरु, मेरे बेटे, हमारे सुख के लिए। पुरु, नहीं माँ, अपनी ऋण मुक्ति के लिए। अपने पिता को प्रसन्न रखने की इच्छा रखता हुआ पुरु एक अबूझ पहेली में फंस जाता है, जहाँ पुरु की अशक्तता दिन प्रतिदिन शर्मिष्ठा को आघात पहुँचा रही है, क्योंकि पुरु दिए गए यौवन के बदले राज्य उसे उपहार स्वरूप देने की बात कहते हैं। यह आते नहीं शर्मिष्ठा, ये चिंता छोड़ दो तुम। अब हम देवयानी से पूर्णतया मुक्त हैं। पुरु का यौवन उधार है हम पर, एक दिन उसे मिलेगा ही, साथ ही यह चक्रवर्ती राज्य भी। राजा ययाति चक्रवर्ती राज्य के बदले किसी से भी कुछ खरीदने के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन उन्हीं के राज्य में पुरु के अलावा ऐसा कोई नहीं मिला जो उन्हें अपना यौवन दे देता। लेकिन पुरु भी अपने इस वृद्ध रूप को धारण कर थका हुआ महसूस करता है, क्योंकि वो कहता है कि जब तक शरीर है तब तक उसमें शक्ति होनी चाहिए। शर्मिष्ठा का संवाद है, थक गए हो तो थोड़ा विश्राम कर लो। पुरु, विश्राम भी वही कर सकता है जो स्वस्थ हो, सबल हो। मेरे लिए विश्राम भी एक श्रम है माँ। यानी इस अवस्था में पहुँचाने वाली स्थिति अब पुरु में विक्षोभ पैदा कर रही है, क्योंकि उस यौवन से राजा ययाति कोई नेक कार्य करने नहीं जा रहे। यहाँ शर्मिष्ठा पुरु अकेले हैं और राजा ययाति बिंदुमती के साथ विहार यात्रा पर। इस क्षण में भी शर्मिष्ठा को यह ध्यान है कि राजा ययाति ने कभी उससे नहीं, बल्कि उसकी देह से ही प्यार किया। शर्मिष्ठा कहती है, हाँ, लेकिन वे नहीं आएँगे। उन्हें शर्मिष्ठा से नहीं, उसकी देह से लगाव। उधार के रूप में प्राप्त यौवन को शर्मिष्ठा हेय दृष्टि से देखती है। किसी भी पत्नी के लिए पति उसके वास्तविक रूप में ही स्वीकार होता है। यह धारणा शर्मिष्ठा के माध्यम से लगातार व्यक्त होती है। तभी तो वो पुनः यौवन प्राप्त पति को स्वीकार नहीं कर पाती, जिसने अपने पुत्र से ही यौवन उपहार रूप में लिया है। शर्मिष्ठा कहती है, हाँ मंगला, वह पौरुष क्या चक्रवर्ती का है? किसके लिए दीपक जलाऊं? किसे आमंत्रण दूँ? अपने ही पुत्र के यौवन को कि वह आए और अपनी माँ को भोगे? मैं वृद्ध और अशक्त चक्रवर्ती की सेज पर जा सकती थी, उसे ही अपना प्राप्य समझकर संतोष कर सकती थी, लेकिन कोई व्यभिचारिणी भी अपने ही पुत्र की सेज पर नहीं जाएगी। संवेदना की दृष्टि से राजा ययाति और शर्मिष्ठा एक धरातल पर नहीं है तथा पूर्व भी राजा ययाति के आत्मकेंद्रित व्यक्तित्व से सहमत नहीं है। हालाँकि सबको पता है कि ययाति आत्मकेंद्रित है, लेकिन बिंदुमती के आगमन के पश्चात शर्मिष्ठा एवं पुरु ने इसे अत्यंत निकट से अनुभव किया। इसी भोगे हुए अनुभव का संघर्ष पुरु और ययाति के संवाद में है, जिसके माध्यम से उनका व्यक्तित्व भी सामने आता है। राजा ययाति उस यौवन को पुनः उसे वापस करना चाहते हैं, लेकिन पिता द्वारा किए गए अनुभव को वह महसूस नहीं करना चाहता है, इसलिए अपने यौवन को पाने की आकांक्षा उसमें नहीं बची। पुरु कहता है, आप भूल रहे हैं कि यह यौवन अब वही नहीं है। क्या आपने भोगा है इसे? मेरे लिए त्याज्य है यह। पुरु, कोई पुत्र उस यौवन को स्वीकार नहीं कर सकेगा जिसने उसकी माँ माँ को यौवन कोई वस्त्र नहीं है चक्रवर्ती, वह एक अनुभव है। मेरे लिए अब वह अनुभव एक स्मृति होगा, एक असहनीय स्मृति। मेरी चेतना इस बोझ को नहीं झेल पाएगी, टूट जाएगी। यह द्रष्टव्य है कि जिस यौवन को वर्ण कर राजा ययाति अपने आप को संपूर्ण महसूस करता है, वही यौवन पुरु के लिए त्याज्य है। वह उस यौवन का वर्ण नहीं करना चाहता जो उसी का है, क्योंकि उसे डर है कि उस यौवन की चेतना खंडित है। वह यौवन ऐसा है जिसके माध्यम से एक संपूर्ण व्यक्तित्व और संपूर्ण मनुष्य का निर्माण नहीं हो सकता।
किसी के भोगे हुए अनुभव को स्वीकार करना किसी अन्य के अनुभव को जीना है। ऐसे में एक साथ दो व्यक्तित्वों का वर्ण व्यक्ति को खंडित तो करता ही है, उसे विचार के आधार पर भी अनेक पूर्वाग्रहों से ग्रसित कर देता है। इन्हीं बिंदुओं और स्थितियों के प्रकाश में राजा ययाति और पुरु के संघर्ष को देखा जा सकता है। बिंदुमती का चरित्र भी नाटक में ययाति के व्यक्तित्व को स्पष्ट करने में सहायता देता है। बिंदुमती ऐसे समय में आती है जब वृद्ध ययाति को नव यौवन तो प्राप्त हो जाता है, लेकिन वह उसका उपभोग नहीं कर पाता। दूसरी तरफ़ बिंदुमती पुरु पर आसक्त है और इसीलिए वह उसका वर्ण करने के लिए आती है, लेकिन यह स्थिति बदल चुकी है। ययाति और पुरु का देहांतर हो चुका है। अतः वह कायांतरित ययाति के माध्यम से ही पुरु को प्राप्त करना चाहती है। बिंदुमती जब आती है तो उसके मन में अनेक आकांक्षाएँ हैं जो पुरु से ही प्राप्त हो सकती थी, लेकिन इसके बदले में मिलता है उसे आधा अधूरा पुरु। ययाति प्रत्येक संबंध में चिर यौवन की बात करता है और भविष्य से डरा हुआ भी प्रतीत होता है। जानता हूँ एक दिन मैं वृद्ध हो जाऊँगा, वृद्ध और अशक्त, और तुम ऐसी ही बनी रहोगी, चिर युवा, चिर सुंदर। अर्थात ययाति अपने आप को चिर युवा बनने की स्पृहा से मुक्त नहीं रख पाता। बिंदुमती वास्तविकता और आभासी दुनिया के बीच के अंतर की अभिव्यक्ति का माध्यम बनती है, लेकिन पहली बार आभासी वास्तविकता और यथार्थ के अंतर का ज्ञान ययाति को बिंदुमती के ही माध्यम से होता है। शर्मिष्ठा भी ययाति के संबंध में कहती है कि उन्हें केवल देह की चाह है और वे आत्मकेंद्रित हैं, लेकिन यह सत्य वह ययाति से नहीं कह पाती। इसी कटु सत्य को बिंदुमती बड़ी बेबाकी के साथ ययाति के समक्ष प्रस्तुत करती है, क्योंकि उसे पता है कि ययाति को केवल शारीरिक आनंद में ही तृप्ति मिलती है, चाहे वो देवयानी हो, शर्मिष्ठा हो या बिंदुमती हो। इसीलिए वो कहती है, क्षमा करें देव, आप केवल मेरे यौवन के, मेरी देह के प्यासे हैं, प्रेम तो देवी शर्मिष्ठा के पास है, तो वह मुझे स्वीकार क्यों नहीं करती? <laughs> आपने उनसे प्रेम मांगा ही कब? आप तो सदैव देह की ही मांग करते रहे। पहली बार नाटक में ययाति के व्यक्तित्व को बिंदुमती ही प्रश्न चिन्हित भी करती है। वही पहली बार ययाति के बुरे कर्मों का भान भी उसे कराती है और उसकी स्वच्छंद अभिलाषा पर प्रहार भी करती है। अभी तक ययाति केवल स्त्री पर अधिकार करना जानता था, अपने दायित्व को तो उसने कभी निभाया ही नहीं। प्रेम की वास्तविकता से वह कोसों दूर रहा, जिसकी वजह से किसी भी बंधन को उसने कभी स्वीकार नहीं किया। बिंदुमती के माध्यम से नाटककार ने ययाति के व्यक्तित्व के संघर्ष को भी रूपायित किया है, जहाँ शर्मिष्ठा को बीच में लाते हुए एक चक्रवर्ती राजा ययाति का व्यक्तित्व बौना सिद्ध हो जाता है।
आज तक जिस ययाति को यह ज्ञात ही नहीं हुआ कि क्यों दोबारा यौवन प्राप्त करने के बाद भी शर्मिष्ठा ने उसे स्वीकार नहीं किया, उस राजा को बिंदुमती ने ही वास्तविकता का ज्ञान कराया। आप भूलते हैं चक्रवर्ती, अपने पुत्र की सेज पर आने की अपेक्षा कोई भी माँ मृत्यु का वर्ण करना पसंद करेगी। पहली बार ययाति के समक्ष वास्तविकता को बिंदुमती नहीं रखा। इस प्रकार बिंदुमती नाटक में एक केंद्रीय चरित्र के रूप में आती है और नाट्य स्थितियों का एक नवीन सृजन भी करती है। इसके साथ ही साथ बिंदुमती अपने अधिकारों की भी बात करती है जो आत्मसम्मान से भरा पूरा है। इसीलिए वह अंत में अपने और पुरु के संबंधों को लेकर कहती है, मैं तो पुरु पर आसक्त थी, यही सत्य है चक्रवर्ती। तो तो मेरे साथ? <laughs> क्योंकि यह यौवन पुरु का था जिस पर मैं आसक्त थी। पहली बार नाटक में स्त्री अपनी पसंद को बिंदुमती के माध्यम से रख रही है। वो कहती है कि जिसे वह पाना चाहती थी, वो उसे नहीं मिला। आशाओं से भरी बिंदुमती बहुत कुछ खाली होकर जाती है। तभी वो कहती है, आप में नहीं, इस यौवन में मैंने समझा था, यही तो है पुरु जिसे मुझे पाना है। मेरा भ्रम था, लेकिन यह सब पुरु का था, पुरु नहीं था, लेकिन उसे नहीं पा सकी मैं। इस तरह देहांतर में चरित्र सृष्टि ययाति, शर्मिष्ठा, ययाति एवं बिंदुमती इनके ही इर्द गिर्द घूमती है। ययाति, शर्मिष्ठा और पुरु त्रिकोण में एक दूसरे से टकराते हैं, लेकिन अंततः नाट्य द्वंद्व की उत्पत्ति ययाति और बिंदुमती के माध्यम से ही होती है। बिंदुमती ही ययाति के वास्तविक चरित्र को उसके सामने रखती है और नाट्य सृष्टि को साकार करती है। निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं कि आधे अधूरे होते जाना समाज की नियति में लिखित है। ययाति और पुरु दोनों के देहांतर से एक नई स्थिति पैदा हुई है। शर्मिष्ठा की सहिष्णुता ययाति की समझ में नहीं आती और बिंदुमती ने अनेक प्रश्नों के माध्यम से ययाति की आँखें खोलने की कोशिश की और स्त्री स्वातंत्र्य की बात भी उठाई है।